आज का हमारा क्वेश्चन है कि 150 डिग्री का कोण कैसे बनाया जाता है और 135 डिग्री का कोण कैसे बनाया जाता है। तो दोस्तों, इस कोण को बनाने के लिए सबसे पहले हम स्केल लेंगे और इस पर एक रेखा खींचेंगे। ये हमारा एक रेखा हुआ और ये बी बिंदु है और ये सी है। इस बी बिंदु पर हम बनाएंगे 150 डिग्री का कोण। 150 डिग्री का कोण बनाने के लिए हम एक चांद बनाएंगे, इस तरह एक चांद बनाएंगे और इस पर रखेंगे, एक बार काटेंगे 60 डिग्री का बनेगा और इस 60 वाला पे रखेंगे फिर 60 का कटेगा तो ये हमारा 120 हो जाएगा। फिर 120 वाला पर रख करके एक बार कटेंगे तो ये हमारा 180 होगा। और ये जो 180 वाला पार्ट जो आ रहा है इस पार्ट को आधा करेंगे, ये वाला जो 60 है इसको आधा करेंगे तो 30 होगा और ये हमारा 120 है तो 30 और 120 हमारा हो जाएगा 150 डिग्री का कोण। तो एक छोटा सा चाप कर लेते हैं इस तरह, 120 पर रख कर एक चाप काटेंगे और यहाँ 180 पर रख कर चाप काटेंगे। यहाँ दोनों जो कटा यही हमारा 150 डिग्री का कोण का ये कटा। तो इस बी बिंदु से और ये जो कटा हुआ है इससे होते हुए एक रेखा खींच देंगे, यही हमारा ये बिंदु हो जाएगा। और ये जो कोण बना ये हमारा 150 डिग्री का कोण बन गया। अगर इसको मापना चाहते हैं तो इस तरह रख के हम माप सकते हैं। देखिए यहाँ 0 से चलते चलते आएंगे तो यहाँ 150 मिलेगा। तो इस तरह 150 डिग्री का कोण बना। अब बनाते हैं 135 डिग्री का कोण। तो सेम उसी तरह स्केल लेंगे और एक रेखा खींचेंगे, इस तरह हम एक रेखा खींचेंगे और इसका नाम लिख देंगे BC और इस बी बिंदु पर एक चाप काटेंगे, एक चांद बनाएंगे। इस बी बिंदु पर एक चांद बनाएंगे इस तरह। ये हमारा एक चांद हुआ और इस पर रख करके हम इस बिंदु पर रख करके हम एक बार काटेंगे तो 60 डिग्री का कोण बनेगा। फिर इस पर रख कर एक बार काटेंगे तो फिर 60 का बनेगा जो 120 हो जाएगा। और 120 वाला पर रख के एक बार काटेंगे तो 180 हो जाएगा। और इसको आधा करेंगे तो हमारा 150 का निशान लगेगा। तो इसको आधा करते हैं इस तरह, इस तरह 150 का बना है कोण। तो इसको रखेंगे और फिर इस पर रख करके इसको काटेंगे। ये जो दोनों कटा, ये 150 वाला कटा, तो 150 वाला का ये बी बिंदु से लेकर के जो कटा बिंदु है 150 वाला का, इससे एक चांट लगा देंगे। ये हमारा 150 का चांट लगा और ये जो 30 है इस 30 को आधा करेंगे तो 15 होगा और ये 120, 120 और 15 हमारा 135 हो जाएगा। तो इसको आधा करते हैं, इस तरह घुमाएंगे चाप और फिर इस पर रख के एक बार काटेंगे, जहाँ कटा यही हमारा हो जाएगा 135 डिग्री का कोण। तो बी से होकर के, इस बी से होते हुए और जहाँ ये कटा है इससे होते हुए एक रेखा खींचेंगे तो यही हमारा जो कोण बन रहा है ये हमारा 135 डिग्री का होगा। इसको हम लिख देते हैं ए, ये सी है। ये जो कोण बना ये हमारा 135 डिग्री का कोण बन गया। और इसको मापना चाहते हैं तो इसके सहारे माप लेंगे। देखिए ये 0 से चलते आएंगे तो यहाँ 130 और 140 के बीच में आया है जो 135 डिग्री का कोण है। तो इस तरह 150 डिग्री का और 135 डिग्री का कोण बनेगा। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आया इस वीडियो को लाइक करें और बाकी सब दोस्तों को भी शेयर करें।